हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस Video में हम जानते हैं कि Windows 8 में tiles को कैसे ग्रुप किया जाता है, यानी कि Windows 8 apps की जो tiles आपको आपकी screen के ऊपर दिखती हैं उनकी ग्रुपिंग कैसे की जाती है। तो इस Video में हम सीखेंगे कि हम Windows 8 tiles को कैसे ग्रुप करते हैं, इन tiles को हम एक ग्रुप से दूसरे ग्रुप में कैसे मूव करवाते हैं और हम Windows 8 tiles का पूरा ग्रुप start screen के ऊपर एक जगह से दूसरी जगह कैसे मूव करवा सकते हैं। तो इन एक्टिविटीज को परफॉर्म करने के लिए चलिए चलते हैं अपने Windows 8 कंप्यूटर के ऊपर। तो देखिए मैं अपने Windows 8 कंप्यूटर के ऊपर आ गया और यहाँ आने के बाद जितनी भी Windows 8 tiles हमने start screen के ऊपर पिन कर रखी हैं या बाय डिफॉल्ट पिन होती हैं वो हमें हमारी start screen के ऊपर दिखाई दे रही हैं। यहाँ पे सबसे पहले हम Windows 8 tiles के ग्रुप देखने के लिए इस start screen को जूम आउट करते हैं। तो इसके लिए मैं दो कीज का कॉम्बिनेशन use करूंगा, कंट्रोल प्लस माइनस, जिससे कि ये जूम आउट हो जाए। तो देखिए आपके सामने यहाँ पे हमारे Windows 8 tiles के तीन ग्रुप दिख रहे हैं। पहली screen जो आपके सामने बाय डिफॉल्ट दिखाई देती है जब हम start बटन को क्लिक करते हैं या पहली बार सिस्टम start करते हैं या लॉग ऑफ करके लॉग इन करते हैं, और दूसरा ग्रुप जिसमें बिंग, गेम्स वगैरह हमें दिखाई दे रही हैं, और तीसरा ग्रुप जो कि हमने लास्ट Video में कुछ एप्लीकेशंस को पिन किया था उससे क्रिएट हुआ था। और दोबारा से इन्हें जूम इन करने के लिए मैं इस start screen पर कहीं पे भी क्लिक करता हूं तो देखिए ये जूम इन कर गई हैं और मेरे को मेरी Windows 8 tiles दिखाई दे रही हैं। Windows 8 में ये जो लेफ्ट साइड screen है ये सबसे इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हर बार यही screen हमारे सामने start होती है जब भी हम start बटन को क्लिक करते हैं। तो अगर मैं चाहता हूं कि यहाँ पे मेरी अपनी कुछ एप्लीकेशंस जिन्हें मैं बहुत ही फ्रीक्वेंटली use करता हूं मुझे यहाँ पे अपीयर हो, तो मैं उनका एक ग्रुप क्रिएट कर सकता हूं। तो उसका ग्रुप क्रिएट करने के लिए मैं उन ऐप या tiles को सिलेक्ट करता हूं। मान लीजिए उनमें से एक है ये मेल टाइल, तो मैं इसको सिलेक्ट करता हूं, ड्रैग करके इसको मैं बिल्कुल राइट साइड पे ले जाता हूं और यहाँ पे ड्रॉप कर देता हूं। तो देखिए एक नया ग्रुप क्रिएट हुआ। इसके अलावा मान लीजिए मैं एक और एप्लीकेशन इस कैलकुलेटर को भी बहुत ज़्यादा use करता हूं, तो मैं इसकी भी ग्रुपिंग कर देता हूं, इसको इस ग्रुप में ऐड करवा देता हूं। तो देखिए एक और ऐप हमारी यहाँ पे ऐड हो गई। इसके साथ मैप्स को और इसी तरीके से यहाँ से वीडियोस को ड्रैग करके यहाँ पे ड्रॉप करता हूँ। तो देखिए हमने एक नया ग्रुप क्रिएट कर लिया है और इस ग्रुप को देखने के लिए मैं कंट्रोल प्लस माइनस की को प्रेस करता हूं। तो देखिए अब मेरे सामने मेरे को यहाँ पे चार ग्रुप्स दिखाई दे रहे हैं और हमारा नया क्रिएट हुआ हुआ ग्रुप भी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब इसको दोबारा से जूम इन करते हैं और इस ग्रुप में कभी भी हम कोई भी नई टाइल को अपनी ज़रूरत के हिसाब से ऐड या रिमूव कर सकते हैं। मान लीजिए हम इसमें कैमरा को ऐड करना चाहते हैं तो हम इसको अपने नए क्रिएट हुए हुए ग्रुप में ऐड करवा देते हैं। और अगर मैं चाहता हूं कि ये जो ग्रुप है वो बिल्कुल मेरे को यहाँ पे लेफ्ट साइड में अपीयर हो, क्योंकि ये लेफ्ट साइड बड़ा इंपॉर्टेंट है, जैसे अभी अभी मैंने आपको बताया कि सबसे पहले हमारे सामने यही screen आती है, तो Windows 8 में मैं ऐसा भी कर सकता हूं। इसके लिए मुझे कंट्रोल प्लस माइनस की को प्रेस करके दोबारा से इसे जूम आउट करना है और यहाँ से ग्रुप को ड्रैग करके इसको जहां पे मैं ड्रॉप करना चाहता हूं वहां पे ड्रॉप कर सकता हूँ। तो मैं इसको बिल्कुल लेफ़्ट कॉर्नर पे ड्रॉप करता हूँ और start screen पे कहीं पे भी क्लिक करता हूँ और स्क्रॉल बार को लेफ़्ट की तरफ़ लेके जाता हूँ। तो देखिए इस बार हमारा क्रिएट किया हुआ ग्रुप सबसे पहले यहाँ पे अपीयर हो रहा है। तो अगर मैं यहाँ से desktop को क्लिक करता हूँ और desktop पे चला जाता हूँ और दोबारा से start बटन को क्लिक करता हूँ तो देखिए सबसे पहले मेरे को ये जो ग्रुप जो अभी अभी हमने क्रिएट किया इस Video में बिल्कुल लेफ़्ट साइड पे मुझे दिखाई दे रहा है। चलिए अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, आप मुझे बताएँ start screen के ऊपर हमने Windows 8 tiles को जूम आउट करने के लिए किन दो कीज का कॉम्बिनेशन use किया था। आपकी चॉइस है A shift plus minus, B control plus A या फिर सी कंट्रोल प्लस माइनस। आप इस क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट 20 सेकंड्स में नीचे कमेंट्स में जरूर टाइप करें। तो इस Video में हमने सीखा कि Windows 8 में हम tiles का एक नया ग्रुप कैसे क्रिएट कर सकते हैं और उसमें अपनी ज़रूरत के हिसाब से tiles को कैसे ऐड कर सकते हैं। हमने ग्रुप्स के बीच में tiles को Move करवाना भी सीखा और हमने ये भी देखा कि हम एक पूरे के पूरे ग्रुप को start screen के ऊपर कैसे Move करवा सकते हैं। तो इस Video में इतना ही। Thanks for listening.